हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 10 फरवरी 2024 और the Hindu newspaper analysis में आपका स्वागत है। आज की जितनी भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ होंगी वो इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट पेज के साथ। सबसे पहले इस साल भारत रत्न के मामले में एक हिस्ट्री क्रिएट हुई है। सबसे ज़्यादा पाँच लोगों को अब तक भारत रत्न अनाउंसमेंट हुआ है, जिसमें हमने पढ़ा कर्पूरी सिंह ठाकुर है, फिर एल के अडवाणी है और तीन और लोगों को जो है भारत रत्न देने के लिए अनाउंसमेंट हुई है। और ये तीन पर्सनालिटीज़ कौन है इनके बारे में पढ़ेंगे। आ, इनके जो सिग्निफिकेंट इनका क्या रोल रहा हमारे देश के डेवलपमेंट में या देश के अलग-अलग सेक्टर्स में रोल के बारे में। सबसे पहले डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन, आपने कई बार इनके बारे में पढ़ा होगा, एग्रीकल्चरिस्ट थे और फेमस आप कह सकते हैं कि फार्मर वेलफेयर के लिए इन्होंने बहुत सारे काम किए। इसके अलावा पी वी नरसिम्हा राव, ये, ये अपने, ये भी अपने आप में एक इंटरेस्टिंग पर्सनैलिटी है। 1991 से 1996 तक इन्होंने अपना टर्म कंप्लीट किया। और चौधरी चरण सिंह जो वेस्टर्न यूपी से बेसिकली बिलोंग करते हैं, लेकिन फार्मर्स में और जाट कम्युनिटी में जो है काफ़ी फेमस हैं। तो ये आ, तीन ऐसी पर्सनैलिटी जिनके बारे में हमें पढ़ना है। और ये अवार्ड्स के बाद हम देखेंगे कि इनके रोल को कैसे एक तरीके से जस्टिफाई किया गया है। सबसे पहले आ, इस बार जो पांच अवार्ड दिए गए हैं उनमें से आ, जो चार हैं वो मरणोपरांत दिए गए हैं, पोस्ट, पोस्टमसली दिए गए हैं। इसके अलावा आ, इनका रिलेशन क्या था पॉलिटिकल पार्टी से, वो थोड़ा चीज़ें भी पढ़ेंगे। सबसे पहले यहाँ पर एक बेसिक सा इंट्रोडक्शन दिया गया इनका। जैसे यहाँ पर बताया गया कि डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन जो एक एग्रीकल्चरिस्ट थे, साइंटिस्ट थे और एग्रोनॉमिस्ट थे, ठीक है, यानी एग्रीकल्चर और इकोनॉमी को कनेक्ट करके जो वर्ड यूज़ किया गया है। इसके अलावा इन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था ग्रीन रेवोल्यूशन में। ग्रीन रेवोल्यूशन मतलब हरियाणा, पंजाब, वेस्टर्न यूपी का जो पार्ट के अंदर आ, अनाज प्रोडक्शन में सबसे ज़्यादा आप देखेंगे प्रोडक्टिविटी बढ़ी और इसी बेल्ट के अंदर बढ़ी थी। इसके अलावा यहाँ पर पीवी नरसिम्हा राव, सबसे पहले अगर मुझे पर्सनली कोई पूछे कि इनके बारे में क्या फेमस है, तो इनका जो लैंग्वेज पे कमांड थी, I think ये ग्यारह या बारह लैंग्वेज पे कमांड इनकी थी, जो स्किल इनकी थी वो कमाल की थी। और इसके अलावा तेलंगाना के अंदर इनका जन्म हुआ। इंडियन इकोनॉमी में लिबरलाइजेशन करने, जो एलपीजी का कंसेप्ट हम पढ़ते हैं, न्यू मार्केट पॉलिसीज़ के बारे में हम पढ़ते हैं, तो उनमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल इनका रहा है। इसके अलावा यहाँ पर चौधरी चरण सिंह के बारे में डिस्कस किया गया। ये उत्तर प्रदेश के नूरपुर जगह पर इनका जन्म हुआ। उन्नीस सौ उन्यासी और अस्सी के बीच में लगभग एक साल तक ये देश के प्राइम मिनिस्टर रहे।
और जो लोकदल पार्टी है, जैसे अभी अगर आप देखेंगे वेस्टर्न यूपी में जयंत चौधरी जिसके लीडर हैं, इसके अलावा फार्मर कम्युनिटी इन्हें अपना लीडर मानती है। तो इनके बारे में पढ़ेंगे थोड़ा सा कि क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें रही हैं और किस तरीके से इन चीज़ों को देखा जाता है। सबसे पहले बताया गया कि इस बार भारत रत्न ना पाँच लोगों को दिया गया है। 1999 में चार लोगों को दिया गया था, अब ये मैक्सिमम अब तक का हाईएस्ट नंबर पे दिया गया है। मोस्टली पॉलिटिकल पार्टी ने अपलोड किया कि भाई बहुत अच्छा किया, ये एक अच्छा डिसीजन है। जैसे यहाँ पर आप कांग्रेस की कुछ डिसीजंस को देखा गया। मैं जब इनके बारे में पढ़ रहा था पीवी नरसिम्हा राव के बारे में, तो द हिंदू ने बड़ी चालाकी से इन्होंने कहा कि इन्हीं के टाइम पे उन्नीस सौ बानवे में बाबरी मस्जिद जो है डिमोलिश कर दी गई थी, लेकिन इसी newspaper ने शायद ये नहीं लिखा कि ये एक पार्ट है। उसके अलावा एलपीजी के बारे में नहीं लिखा कैसे इन्होंने और डॉक्टर मनमोहन सिंह जब फाइनेंस मिनिस्टर थे उनका एक इम्पोर्टेंट रोल रहा है। देश एक तरीके से इकोनॉमिक स्ट्रेन फेस कर रहा था, उसको उससे बाहर निकालने में हमारा जो फॉरेक्स रिजर्व है बिल्कुल कम हो गया था और एक तरीके से बैलेंस ऑफ पेमेंट का क्राइसिस खड़ा हो गया था, उससे बाहर निकालने में जो रोल है उसके बारे में भी लिखा जाना चाहिए था। आ, इसके अलावा यहाँ पर एक बेसिक बेसिक सी ही न्यूज़ आपको देखने को मिलेगी। इनके बारे में ना डिटेल से भी हम लोग पढ़ेंगे। जब अगर आप पेज नंबर आई थिंक आठ या चार या पाँच पे है, जो डिटेल आठ पेज नंबर आठ पे मेंशन है, वहाँ पर हम डिटेल से पढ़ेंगे। इसके अलावा स्वामीनाथन के बारे में बताया गया कि उन्होंने एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले प्ले किया है। इंडिया ने एग्रीकल्चर के मामले में सेल्फ रिलायंस हासिल करी। ग्रीन रेवोल्यूशन क्यों आई थी? बेसिकली यूएस के साथ हमारा कंसर्न था, उन्होंने वीट या गेहूं जो है वो भेजने से मना किया या इस तरह का कुछ कंसर्न था, तब हमने डिसाइड किया कि हम सेल्फ सफिशिएंट बनेंगे। और बेसिकली ये गेहूं के लिए आई थी, लेकिन इसका अलग अलग क्रॉप्स पर भी पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ा। इसके अलावा चैलेंजिंग टाइम में कैसे हमने अपने एग्रीकल्चर को मॉडर्नाइन मॉडर्नाइज एग्रीकल्चर बनाया और उनका इनवैल्यूएबल वर्क है एज ए इनोवेटर के रूप में, एज ए मेंटर के रूप में, और कैसे हम लोग रिसर्च के साथ एग्रीकल्चर में आगे बढ़ सकते हैं। इसके बाद देश में कई सारी एग्रीकल्चर इंस्टीट्यूशंस में भी उनका एक इम्पोर्टेंट रोल बना और आज के टाइम पे एग्रीकल्चर रिसर्च काफ़ी इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है। आप लोगों के लिए एक सवाल है, जब हम ग्रीन रेवोल्यूशन बेल्ट के बारे में पढ़ रहे हैं, ये पंजाब, हरियाणा और वेस्टर्न यूपी इसी पर्टिकुलर प्लेस में क्यों हुई? ये क्या रीज़न होगा आप, आपके अकॉर्डिंग कि भाई इसी बेल्ट के अंदर ये इम्प्लीमेंट हुई? सेकंड, अभी आजकल है ना एक वर्ड और यूज होता है, सेकंड ग्रीन रेवोल्यूशन। ये ग्रीन रेवोल्यूशन और सेकंड ग्रीन रेवोल्यूशन में अगर आपको एक लाइन में डिफरेंस बताना हो तो एग्जैक्ट डिफरेंस क्या है वो आप ज़रूर नीचे कमेंट करिए।
इसके बाद अभी उत्तराखंड खंड के जो हल्द्वानी एरिया है वहाँ पर वॉयलेंस के बारे में डिस्कशन किया गया कि जो प्रशासन है वो एंटी एनक्रोचमेंट ड्राइव के लिए गया था, जहाँ पर वॉयलेंस हुई और जो क्राउड है उन्होंने बेसिकली अटैक किया पुलिस पर्सन्स पर और वहाँ का जो लोकल थाना है उसको जला दिया गया। तो ये चीज़ें अब अब इसको किसी भी तरीके से पढ़ें। मैं मेरा बहुत ही क्लियर इसमें ओपिनियन है कि कोई भी इलीगल अगर किसी भी व्यक्ति ने एक प्रॉपर्टी को कहीं ना कहीं कब्जा कर रखा है तो पुलिस प्रशासन एडमिनिस्ट्रेशन उसको सख्ती से हटाना चाहिए। किसी भी धर्म, जाति, मजहब किसी का भी हो, सरकारी संपत्ति का अतिक्रमण बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं किया जाना चाहिए। आजकल हम ये देखते हैं कि इवन जो रेलवे की प्रॉपर्टी है वहाँ पर भी एनरोचमेंट्स है, तो एनरोचमेंट को हटाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और अगर कोई व्यक्ति जैसे थाना जला दिए, इस तरह की चीज़ें बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए। और जब एंटी एनरोचमेंट ड्राइव चले ना, तो ये मेक श्योर करिए कि ड्रोन्स का भी यूज़ हो ताकि आइडेंटिफाई कर पाए कि एग्जैक्ट कौन सा पर्सन है जिसको बाद में प्रॉपर अरेस्ट और अरेस्ट के बाद प्रूफ किया जा सके कि इसने क्राइम किया, एक सीरियस क्राइम किया है। उसके बारे में ज़रूर ड्रोन्स का यूज़ करना चाहिए। मेरा पर्सनल ओपिनियन है इस पूरे सिनेरियो को लेकर। इसके अलावा अगर हम बात करें, ये वाला टॉपिक हम आज डिटेल से पढ़ेंगे कि एक Hindi के अगेंस्ट किस तरीके से ओपोजिशन एमपीज खासकर वेस्ट बंगाल और जो साउथ इंडिया के हैं वो विरोध करते हैं। Hindi इम्पोजिशन का एक वर्ड काफ़ी ज़्यादा डिस्कस होता है, आ, लेकिन ये पेज नंबर चार पे डिटेल से पढ़ेंगे। उससे पहले यहाँ पर एक लेफ्ट हैंड साइड में बेसिक सी न्यूज़ दी गई है। ये न्यूज़ क्या है? ये न्यूज़ है पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन हो रहे हैं और हम लोग इसलिए नहीं पढ़ रहे कि भाई हमें क्या लेना देना है, हमारी नेबरिंग कंट्री है, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी स्टेबिलिटी किस तरीके से ये इम्पैक्ट करती है भारत को भी, चाहे वो डायरेक्ट इम्पैक्ट हो या इनडायरेक्ट इम्पैक्ट हो। यहाँ के इलेक्शन की ख़ास बात क्या रही, देखो पाकिस्तान के जो लीडर हैं इमरान खान, जो अभी जेल के अंदर हैं, इनका इलेक्शन सिंबल छीन लिया गया, इनके एक तरीके से जो रैलीज है उनको डिसकनेक्ट कनेक्ट कर दिया गया, वर्चुअल रैली में इंटरनेट को गायब कर दिया गया। लेकिन इन सब के बावजूद भी मैं ये कहूँगा कि सरप्राइजिंगली वहाँ पर 92 ऐसे कैंडिडेट जीत कर आए हैं जो बेसिकली इंडिपेंडेंट है। ठीक है, तो इंडिपेंडेंट जो बैक किए जा रहे हैं इसकी पॉलिटिकल पार्टी के द्वारा। और इस टाइम पे पाकिस्तान में हंग असेंबली की सिचुएशन है, यानी तीन प्रमुख पॉलिटिकल पार्टी है, जिसमें एक तो पीटीआई हो गया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो इमरान खान की है, एक है मुस्लिम, अ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ शरीफ की है और बिलावल भुट्टो की जो है वो, अ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। ये तीन पॉलिटिकल पार्टीज़ आपको नज़र आएगी इस पूरे सिनेरियो में और प्रॉपर मेजोरिटी किसी के पास फ़िलहाल नहीं है और, अ, अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टी क्लेम कर रही है कि हम सरकार बनाएंगे। लेट्स सी कि क्या पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकली स्टेबल कोई सरकार बनेगी। और पाकिस्तान में एक वर्ड यूज़ होता है एस्टेब्लिशमेंट। एस्टेब्लिशमेंट का मतलब होता है मिलिट्री जिसको चाहेगी लगभग वही बनता है। इलेक्शंस तो ये, आ, एक तरीके से कह सकते हैं सस्ते इलेक्शन है जिसमें दिखाया जाता है कि हम डेमोक्रेटिक कंट्री है, लेकिन एग्जैक्ट मिलिट्री की, आ, मर्जी के बिना सरकार बनाना इट्स नॉट ईजी वहाँ पर। इसके अलावा अगर हम बात करें, आ, पेज नंबर 3 पर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई गई है। सबसे पहले अगर हम, अ, डॉ-, अ, एम एस स्वामीनाथन के बारे में पढ़ें, उनका क्या रोल रहा था, उनकी जो डॉटर है सौम्या स्वामीनाथन, उनके, उन्होंने, अ, उनके बारे में डिस्कस किया कि, अ, ये ड्यू रिकग्निशन है। जब आप किसी के काम की एक तरीके से पहचान करते हैं तो डेफिनेटली उनके कंट्रीब्यूशन से यंग जनरेशन को एक इंस्पिरेशन मिलती है। इसके अलावा यहाँ पर बताया गया कि ये प्राइड मोमेंट है, एक हैप्पीनेस और सेटिस्फिकेशंस का मोमेंट है कि, अ, हमें एक तरीके से या, अ, स्वामीनाथन को जो है वो एक तरीके से भारत रत्न से अनाउंसमेंट किया गया। और इसके अलावा इम्पोर्टेंटली उनका जो रोल है फार्मर्स के वेलफेयर में, पुअरेस्ट और वल्नरेबल जो हमारी कंट्री के सबसे, अ, गरीब तबकों में से एक आता है किसान समुदाय, वल्नरेबल भी है, उनके लिए अगर उनके, अ, पिता ने जो कुछ भी किया साइंटिफिक तरीके से उसका, उसका रिकग्निशन जो आज दिया गया भारत रत्न के द्वारा, तो ये आने वाले टाइम में जो साइंटिस्ट है एग्रीकल्चर सेक्टर में बिलोंग करते हैं, जो रिसर्च कर रहे हैं, और ये यंग जनरेशन के लिए एक स्ट्रॉन्ग मोटिवेशन का काम करेगा, है ना। इसके बाद यहाँ पर पीवी नरसिम्हा राव के बारे में डिस्कस है, क्योंकि भारत रत्न दिया गया है तो हो सकता है डायरेक्ट इनडायरेक्ट कुछ सवाल भी, अ, UPSC पिक कर ले यहाँ से। और जनरली ये देखा जाता है, जैसे आई थिंक, अ, पिछले साल 2023 या 2022 में, एग्जैक्टली 2022 में, अ, कई सारे सवाल पूछे गए थे, जैसे स्टेचूज अनवेल हुए थे उस कॉन्टेक्स्ट में। तो यहाँ पर ये बताया गया था कि एक ऐसा डिसीजन जो, अ, पॉलिटिकली डिबेट खड़ी कर रहा है। पीवी नरसिम्हा राव ओरिजिनली तो कांग्रेस से ही बिलोंग करते थे, लेकिन कांग्रेस के साथ उनका जो रिलेशन रहा है ना वो थोड़ा सा डिस्टर्बिंग रहा है। पहले ऐसे प्राइम मिनिस्टर थे जो नॉन गांधी फैमिली से बिलोंग करते थे और पूरा टर्म कंप्लीट इन्होंने किया 5 साल तक। और इसके अलावा, अ, सरकार शायद एक मैसेज भी देना चाहते हैं कि भाई हमारा पॉलिटिकल डिफरेंसेस हो सकता है, लेकिन हम एक लीगेसी को जो आइडेंटिफाई करते हैं, तो इनके रिलेशन को भी, अ, इन्होंने आइडेंटिफाई किया। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं, अ, ये ओरिजिनली तेलंगाना से बिलोंग करते थे, तो तेलंगाना के अगर हम बात करें साउथ इंडिया के पहले प्राइम मिनिस्टर थे और जो मेजर प्राइम मिनिस्टर रहे हैं जो उनमें से प्रमुख एक ही है। उसके अलावा देवगौड़ा प्राइम मिनिस्टर बने थे, बहुत ही कम समय के लिए वो प्राइम मिनिस्टर बने थे। इसके अलावा उन्नीस सौ इक्यानवे से छियानवे तक ये प्राइम मिनिस्टर रहे और इनके टाइम पे बहुत सारे चैलेंजेस थे और उन सबको कैसे इन्होंने डील किया। खासकर अगर हम देखें, एक तो पॉलिटिकल क्राइसिस भी था कि राजीव गांधी का असाइनेशन कर दिया गया, हत्या कर दी गई, एक देश के अंदर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी सी क्रिएट हो गई थी एकदम से। इसके बाद देश के अंदर है ना एक ट्रिबुलेंस एनवायरनमेंट आया। जैसे अगर हम बात करें कि अगर हम पॉलिटिकल फ्रंट पर तो ये था ही, एक पॉलिटिकल पार्टी में भी कई सारे लीडर्स थे। इसके अलावा इकोनॉमिक क्राइसिस बहुत बड़े लेवल पर था और राम जन्मभूमि को लेकर भी काफ़ी डिबेट हो रही थी उस दौरान। तो इन सब के बीच में पाँच साल सरकार चलाना और बिल्कुल स्टेबल गवर्नमेंट को डील करना, तो ये उनकी स्किल थी। उनके साथ हालांकि डॉक्टर मनमोहन सिंह का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल था, जिन्होंने फाइनेंस मिनिस्ट्री में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया as a finance minister. Economic reform में आ, दोनों का बहुत इंपॉर्टेंट रोल जो है वो माना जाता है। राव मनमोहन मॉडल भी आप पढ़ेंगे इकोनॉमिक्स में। इसके अलावा आ, ये इनका जो हालांकि इनको क्रिटिसिज्म भी किया जाता है कि उन्नीस सौ बानवे में बाबरी मस्जिद की जो घटना हुई वो इन्हीं के टाइम पीरियड में हुई। देश को कैसे इकोनॉमिक इशू से बाहर निकाला, इंडिया की फॉरेन पॉलिसी में लुक ईस्ट पॉलिसीज़ पर काफ़ी फोकस किया। लुक ईस्ट पॉलिसी का मतलब ये था कि हम लोग जो है वो ईस्टर्न एशियन कंट्रीज़ के साथ मिलकर भी अपने रिलेशन को स्ट्रॉन्ग करेंगे। हालांकि आजकल एक्ट ईस्ट पॉलिसी पर डिस्कस होता है। एक्ट ईस्ट और लुक ईस्ट में डिफरेंस ये था कि लुक ईस्ट में ठीक हम उनकी तरफ भी ध्यान देंगे, बट एक्ट ईस्ट में जॉइंटली फंक्शन करेंगे। फॉर एग्जांपल अगर वियतनाम के साथ हमारा एग्रीमेंट है तो हम लोग वहाँ पर साउथ चाइना सी में ओ एन जी सी या ऑयल एंड नेचुरल गैस को कंपनी जो है वो मिलकर आ, काम करेगी और ऑयल को एक्सट्रैक्ट करने का काम करेगी, यानी एक्टिवली एंगेजमेंट आपको देखने को मिलेगी। हालांकि बाद में काफ़ी कंट्रोवर्सी भी हुई, जैसे उन्नीस सौ छियानवे में जब कांग्रेस सरकार हार गई थी इलेक्शन, तब इनके ऊपर ब्लेम जो है वो रखा गया कि भाई आपकी वजह से इलेक्शन हारे हैं। जब doctor Manmohan Singh prime minister थे तो एट महीने के अंदर इनकी डेथ हो गई थी। 2014 में एक बुक आई थी द एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर, जो संजय बारू जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर के एडवाइज़र थे, उन्होंने कहा था कि जब इनकी मृत्यु हुई, डेथ हुई, तो दिल्ली के अंदर इनका जो लास्ट राइट्स है उसको परफॉर्म नहीं करने दिया गया, हैदराबाद में हुई। और हैदराबाद के अंदर भी जो ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटीज़ के हेडक्वार्टर्स है वहाँ पर इनकी जो डेड बॉडी है उनको नहीं रखने दिया। तो यहाँ पर काफ़ी डिबेट रही है कि उन्नीस के बाद इनका और कांग्रेस का रिलेशन किस तरीके से था, तो ये पॉलिटिकल स्फेयर पर आपको डिबेट देखने को मिलेगी। 2015 में एक मेमोरियल बनाया गया जो करंट गवर्नमेंट उसके द्वारा, और यहाँ पर एक मैसेज भी देने की कोशिश की गई शायद सरकार के द्वारा कि भाई पॉलिटिकली डिफरेंस हमारे हो सकते हैं, बट जो ट्रू टैलेंट है ना उसको हम लोग आइडेंटिफाई करेंगे। लेट्स सी आने वाले टाइम में क्या इनसे रिलेटेड कोई सवाल हो सकते हैं। मे बी मुझे लग रहा है कि इकोनॉमिक फ्रंट पर सवाल हो सकते हैं, जिसमें लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन को लेकर सवाल हो सकता है। इसके अलावा बैलेंस ऑफ पेमेंट को लेकर सवाल हो सकता है, फॉरेक्स रिजर्व को लेकर सवाल हो सकता है। ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आने वाले टाइम में आपको देखने को मिल सकते हैं। Act East policy, look East policy, इन सब के बारे में भी सवाल होने की पॉसिबिलिटी है। आ, इसके बाद Hindi इम्पोजिशन को लेकर कई बार डिबेट देश के अंदर होती है। खासकर साउथ इंडिया में तमिलनाडु काफ़ी एक्टिव है कि उनका ये मानना है कि सरकार जो है वो हमारे ऊपर Hindi इम्पोज कर रही है। आ, इसी कॉन्टेक्स्ट में तृणमूल कांग्रेस के जो एमपी हैं, ये है साकेत गोखले, इन्होंने कहा जीरो आवर के अंदर कि मेघालय के गवर्नर ने Hindi में अपना स्पीच दिया, और तो क्या ये Hindi इम्पोजिशन है? सबसे पहले जीरो आवर के बारे में हमने बताया, स्टार्ट जब पार्लियामेंट के सेशन की होती है तो वो क्वेश्चन आवर के साथ होती है 11 से 12 बजे तक, और 12 बजे क्योंकि लगभग जीरो हो जाती है तो इसलिए उसको थोड़ा सा लिंक किया जाता है जीरो आवर के साथ। 12 से 1 के बीच में जीरो आवर होता है, फिर जो है डेली एक्टिविटी होती है पोस्ट लंच के बाद। आ, Hindi इम्पोजिशन को लेकर उन्होंने क्वेश्चन किए कि भाई इस तरीके से जो आ, अगर स्टेट का गवर्नर स्पीच देता है, एड्रेस करता है असेंबली को, तो ये कहीं ना कहीं Hindi इम्पोजिशन है। इसके बाद जो चेयरमैन थे राज्यसभा के या वाइस प्रेसिडेंट जो है, उन्होंने कहा कि आर्टिकल 351 में कॉन्स्टिट्यूशन ये प्रोवाइड करता है कि हमें Hindi लैंग्वेज को प्रमोट करना चाहिए, और इसके बाद वहाँ पर काफ़ी प्रोटेस्ट हुआ। इन्होंने कहा कि हमें इंग्लिश को प्रमोट करना चाहिए, फेडरल स्ट्रक्चर को ध्यान रखना चाहिए, और देश की 46% आबादी Hindi का प्रयोग करती है, तो आपको जो है वो श्योर करना चाहिए कि इंग्लिश को प्रमोट करें आप, लेकिन Hindi को इम्पोज कर रहे हैं। लिंग्विस्टिक प्राइड जो होती है, हर एक राज्य की अपनी भाषाएं होती है, उसको कहीं ना कहीं अंडरमाइन किया जा रहा है। Hindi के साथ जो आज के टाइम पे मोस्टली जो लॉज बनाए जाते हैं वो Hindi में आपको नाम देखने को मिलेंगे, सरकारी स्कीम्स जो है मोस्टली Hindi में होती है, तो क्या ये Hindi इम्पोजिशन नहीं है? जब आर्टिकल 351 के बारे में डिस्कस किया आ, हमारे जो वाइस प्रेसिडेंट है, तब बड़ी संख्या में एमपी जो साउथ इंडिया के, उन्होंने क्वेश्चंस रेज किए, और यहाँ पर एक ऑब्जर्वेशन भी दिखी रखी गई कि देश में ना कल्चरल कल्चर के पर्सपेक्टिव से एक रिच लैंग्वेज रही है।
या हमारी लैंग्वेजेस काफ़ी रिच है कल्चरल पर्सपेक्टिव से, तो उस मामले में कंसेंसुअल अप्रोच होनी चाहिए। हालांकि क्रिटिसिज्म ये किया जाता है कि क्या Hindi इम्पोजिशन हो रहा है देश के अंदर, ये डेफिनेटली एक सीरियस डिबेट है Hindi इम्पोजिशंस को लेकर, राइट। इसके बाद अगर हम बात करें, एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक है, ये पेज मेन पेज है आज के The Hindu का। आ, क्या प्रेम्बल को अमेंड किया जा सकता है? ये तो इम्पोर्टेंट सवाल था जो इसका आंसर सुप्रीम कोर्ट दे चुका है। लेकिन डेट को इंटैक्ट रखते हुए, यानी अगर हम आ, एक तरीके से हमारी जो प्रस्तावना है, प्राइमल है, उसको अमेंडमेंट करते हैं, उसमें बदलाव कुछ कर रहे हैं, तो क्या जो डेट उसमें लिखी गई है उसको रखे हुए किया जा सकता है? ये सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक पिटीशन फाइल करी गई है। सुब्रमण्यम स्वामी के द्वारा सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन फाइल करी गई है कि आर्टिकल सॉरी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो हुआ था 42 नंबर, इसमें जो सेकुलर और सोशलिस्ट वर्ड जो ऐड करे गए थे इनको हटाया जाए, इनको जो इनवैलिडेट रखा जाए। हालांकि इससे पहले सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आई थी, उसमें इनको रिमूव नहीं किया गया था, लेकिन अब इसके बारे में थोड़ा सा डिबेट हो रही है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में डेफिनेटली अमेंडमेंट तो किया जा सकता है, लेकिन सवाल ये है कि उसके अंदर नवंबर 26 उन्नीस सौ उनचास अडॉप्ट करी गई डेट को, और देश में प्रेम्बल को केवल एक बार अमेंडमेंट हुआ 1976 में, जिसमें इंदिरा गांधी गवर्नमेंट ने इसके अंदर सोशलिस्ट और सेकुलर वर्ड यूज़ किए, इसके अलावा ऐड कर दिए थे। इसके अलावा एक फ्रेज था यूनिटी को, अब उसको unity and integrity of the nation से चेंज किया गया। 42 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुए थे इमरजेंसी के दौरान। ओरिजिनली टेक्स्ट ये था कि प्रेम्बल डिक्लेयर करता है इंडिया को सोवरेन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक, बाद में सोशलिस्ट और सेकुलर वर्ड आ गया। तो क्या ये जो सोवरेन और डेमोक्रेटिक के बीच में ये वर्ड ऐड करेगा, इनको हटाया जाना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है। और जब आप अमेंडमेंट करते हैं ना, तो अमेंडमेंट में क्या डेट 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ही रहेगी, ये इंटरेस्टिंग सवाल है। तो इसी को लेकर बीजेपी के एक लीडर है सुब्रमण्यम स्वामी, उन्होंने एक तरीके से बेंच से पिटीशन फाइल करी कि ये जो वर्ड है सोशलिस्ट और सेकुलर, ये प्रेम्बल से हटाए जाएं। ओरिजिनली ये वर्ड जो है ये प्रेम्बल में नहीं थे और कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली ने 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ये अडॉप्ट किए। तो क्या जब हम किसी चीज़ को अडॉप्ट करते हैं, इनेक्ट करते हैं, अपने आप को एक तरीके से इम्प्लीमेंट करते हैं, क्या डेट इंटैक्ट रहेगी, ये मेन सवाल है। इसके अलावा बताया गया कि प्रेम्बल को लेकर अगर हम बात करें, ऐसा नहीं कि प्रेम्बल को अमेंडमेंट नहीं किया जा सकता, प्रेम्बल को एक तरीके से अमेंडमेंट किया जा सकता है, लेकिन डेट चेंज किए बिना किया जा सकता है क्या, ये बेंच के सामने मेन क्वेश्चन है। सुप्रीम कोर्ट की जो हिस्टोरिकल जजमेंट है, जो सबसे बड़ी बेंच अब तक रही है, तेरह जजेस की बेंच, केशवानंद भारती केस के अंदर ये बताया गया था कि प्रेम्बल जो है देश की देश के कॉन्स्टिट्यूशन का एक इंटीग्रल पार्ट है और ये अमेंड किया जा सकता है, पार्लियामेंट की अमेंडिंग पावर में आता है, लेकिन बेसिक स्ट्रक्चर की जहाँ तक बात है उसको छेड़खानी नहीं की जा सकती। बेसिक स्ट्रक्चर बहुत क्लियर डिफाइन नहीं किया सुप्रीम कोर्ट ने, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो basically as a tradition adopt हुई है। इसके अलावा डेट के साथ अमेंडमेंट को लेकर डिबेट है डेफिनेटली, और ये जो अमेंडमेंट हुए था ना ये इमरजेंसी के टाइम पीरियड में हुए थे, इसलिए इसमें मेनली क्वेश्चन है। इसके अलावा बताया गया कि इनफेमस अमेंडमेंट रहा था, 42 अमेंडमेंट जो है वो इनफेमस अमेंडमेंट था और इससे सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स की पावर को रिड्यूस करने की कोशिश करेगी। और अगला जो आर्ग्यूमेंट्स होगा वो अप्रैल 29, 2024 को होगा। इसके अलावा अगर हम बात करें ना इसको ना, इनमें जो मोस्टली चेंज हुए थे 42 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू काफ़ी हद तक रिप्लेस किए गए 44, यानी जो चीज़ें थी उनको नॉर्मलाइज करने की कोशिश भी हुई है, राइट। आप लोगों के लिए सवाल है सेकंड नंबर, अभी तक है ना देश के अंदर कितने कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुए हैं और जो लास्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ है ना ये किस सब्जेक्ट के बारे में या किससे रिलेटेड है उसके बारे में आप ज़रूर नीचे कमेंट करिए। इस पेज पर आ, सरकार और विपक्ष अपने अपने क्लेम कर रहे हैं। सरकार बोल रही है कि हमने इकोनॉमी को सॉलिड बना दिया है, ओपोजिशन बोल रहा है कि इकोनॉमी तो बिल्कुल क्राइसिस के अंदर है। तो ये दोनों चीज़ें चल रही है अपने अपने लेवल पर, राइट। इसके अलावा एक छोटी सी न्यूज़ आपको नज़र आएगी यहाँ पर, इंडिया और सऊदी अरेबिया के बीच में जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज हो रही है, आ, हो रही थी, वो समाप्त हो गई है। आ, देश के ना देश की आ, जो तीनों फोर्सेज है जिसमें Indian army, Indian air force और इंडियन नेवी, ये एक्सरसाइज करती है। कई बार आ, एक तरीके से एक ही एक्सरसाइज होती है मिलिट्री या नेवी एयरफोर्स की, कई बार जो है ये ट्राई सर्विसेज की एक्सरसाइज होती है। और UPSC में तो नहीं शायद इतना इंपॉर्टेंट है, लेकिन थोड़ा सा पढ़ लेना चाहिए। सादा तंसिक, ये जो दूसरे एग्जामिनेशन होते हैं UPSC के उनमें आ, सवाल हो सकते हैं, जैसे CDS हो गया, NDA हो गया, DEFENCE के एग्जामिनेशन हो गया, सीएपीएफ एसी का हो गया, या फिर दूसरे जो स्टेट सर्विसेज के एग्जामिनेशन होते हैं उनमें सवाल होते हैं। तो सदा सादा या सदा तंसिक ये एक्सरसाइज हुई थी इंडियन आर्मी और रॉयल सऊदी लैंड फोर्स के बीच में। महाजन फील्ड फायरिंग रेंज जो है ये जयपुर के अंदर है। बारह दिन की एक्सरसाइज थी। जब भी एक्सरसाइज होती है ना, मेन क्या होता है एक्सरसाइज के अंदर, जो स्किल्स होती है एक दूसरी फोर्सेस के पास वो सिखाई जाती है या ट्रांसफॉर्म की ट्रांसफॉर्म की जाती है, ट्रांसफ़र करी जाती है। यही मेन एक तरीके से डिस्क, डिस्कशन का पार्ट होता है जब हम मिलिट्री, नेवी, एयरफोर्स की एक्सरसाइजेज के बारे में बात करते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और कुछ और इम्पोर्टेंट जो न्यूज़ होंगी उनको हम लोग पढ़ने की कोशिश करेंगे जो खासकर दुनिया भर में फेमस है। सबसे पहले सूडान दुनिया का ही वो कंट्री है जहां पर बड़ी संख्या में एक तरीके से वार के दौरान लोग जो है वो अजाइलम लेने की कोशिश कर रहे हैं। इन्हीं में से कई सारे माइग्रेंट थे जो ट्यूनिशिया, जो बॉर्डर है वहाँ पर ये चले गए थे और उसके बाद जो है जिस जहाज़ के अंदर ये थे, किश्ती के अंदर आप कह सकते हैं, वो डूब गए और काफ़ी सारे लोग जो वो मारे गए। इस पर्टिकुलर एरिया के है ना, ये जो बेल्ट है पूरी की पूरी आप कह सकते हैं नॉर्थ अफ्रीका मोस्टली कंट्री, यहाँ पर कई सारे इश्यूज है। और ये क्या कर रहे हैं, ये यहाँ से जाएंगे लीबिया और फिर ट्यूनिशिया से ये कोशिश करते हैं कि यूरोपियन कंट्रीज़ में एंट्री करें और यहाँ पर ये बोट्स के थ्रू जाते हैं। बोट्स जो है मेडिटेरेनियन सी में जो है वो डूब जाती है, जिसकी वजह से कई सारे लोग जो उनकी डेथ होती है। सूडान इस टाइम पे वार टोर्न है और कई सारे लोग चाड में, साउथ सूडान में एक तरीके से इन्होंने अजाइलम ले रखा है। अगर आप इसकी नेबरिंग कंट्री देखेंगे ना, साउथ सूडान है, सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक है, चाड है, लीबिया, इजिप्ट है, इरिटेरिया है, इथोपिया है और मोस्ट इम्पॉर्टेंट रेड सी से भी ये बाउंड्री शेयर करता है। तो ये जोग्राफिकली तो बहुत बड़ा एरिया है। पहले तो ये भी इनके अंदर अंडर आता था, बाद में साउथ सूडान नाम से एक डिफरेंट कंट्री जो वो बनाई गई है। इसके बाद अगर हम बात करें इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन की एक मीटिंग होती है, तो इसके बारे में पढ़ेंगे कि इंडियन ओशन में किस तरीके से यूएस चाइना के बीच में टसल चल रही है, क्या इश्यूज़ है। और उससे पहले मेंबर कंट्री के बारे में आप पता होना चाहिए। ये ऑर्गेनाइजेशन है ना बड़ा यूनिक है और ये sustainable growth, balance development balance development हो इंडियन ओशन रीजन में उसको प्रमोट करता है। ये मेंबर कंट्रीज़ की है टोटल इसके अंदर। अगर मैं आपको आ, फ्रांस हो गया, ईरान है, यूएई है, आ, इसके अलावा यहाँ पर ओमान है, यमन है, इसके अलावा Somalia, Kenya, Tanzania, Mozambique, South Africa, Madagascar, Comoros, Mauritius, Seychelles, Maldives, Sri Lanka, Bharat, Bangladesh, इसके अलावा थाईलैंड, सिंगापुर, मलेशिया, इंडोनेशिया और ऑस्ट्रेलिया। ये आपको कंट्री देखने को मिलेगी। इंटरेस्टिंग क्या है इसके अंदर जो है वो पाकिस्तान नहीं है, जिससे इसकी सक्सेस होने की पॉसिबिलिटी थोड़ी सी बढ़ जाती है। चाइना भी इसके अंदर मेंबर कंट्री नहीं है, यूएस भी मेंबर कंट्री नहीं है। इंडियन ओशन के अंदर कैसे यूएस चाइना का टसल इम्पेक्ट कर रहा है और मिलिट्राइजेशन जो हो रहा है इंडियन ओशन का और या ग्रेट पावर राइवलरीज के बीच में जो देखने को मिल रही है या पावर्स के बीच में राइवलरी देखने को मिल रही है, ये कहीं ना कहीं एक सीरियस कंसर्न है। हालांकि जो श्रीलंकन प्रेसिडेंट है रानिल विक्रमसिंघे, उन्होंने कहा कि जो बड़ी पावर्स के बीच में राइवलरी है ना, ये छोटी कंट्री पर एक तरीके से प्रेशर क्रिएट कर रही है और ये कहीं ना कहीं चैलेंज क्रिएट कर रही है। इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन का मेन मकसद होता है कि रीजनल कोऑपरेशन को बढ़ावा दे और इसके अंदर भारत की तरफ से हमारे फॉरेन मिनिस्टर डॉक्टर जयशंकर साहब गए। उन्होंने कहा कि हमें इंटरनेशनल रूल ऑफ लॉ के जो सामने जो चैलेंजेस हैं, जैसे अभी रेड सी में हम देख रहे हैं, इंडो पैसिफिक में देख रहे हैं, इन पर स्पेशली ध्यान देना पड़ेगा। और ये इनडायरेक्टली चाइना को क्रिटिसिज्म किया गया। इसके अलावा जो ऑस्ट्रेलियन फॉरेन मिनिस्टर है पेनी वोंग, उन्होंने कहा कि ये नेसेसरी कि हम लोग कन्फ्लिक्ट को इस रीजन से रिड्यूस कैसे करें, उस पर काम होना चाहिए। इसके बाद कोई जस्टिफिकेशन की जब हम बात करते हैं तो इनस्टेबिलिटी जब बढ़ेगी और कोई लॉन्ग स्टैंडिंग एग्रीमेंट जो है वो ऑब्जर्व नहीं किए जाएंगे, तो इसमें कोई जस्टिफाई नहीं किया जा सकता कि आपका, आप क्या स्टैंड चेंज कर रहे हैं। इसके अलावा की नोट एड्रेस के अंदर उन्होंने बताया कि चाइना का नाम ले बिना कि आज के टाइम पे इंडिया की कहीं ना कहीं कंसर्न है और लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर हमारा एक इशू चल रहा है। इसके अलावा साउथ चाइना सी के अंदर जिस तरीके से चाइना एक तरीके से फ्रीडम ऑफ नेविगेशन के सामने चैलेंज क्रिएट कर रहा है और United Nation Convention of Seas के जो रूल्स एंड जो उसकी जजमेंट आई है उसको फॉलो नहीं कर रहा है, तो ये डिस्टर्बिंग है। श्रीलंका के जो प्रेसिडेंट उन्होंने कहा कि भाई बड़ी कंट्री आपस में जो एक तरीके से राइवल्स है, US, Australia, UAE, Saudi Arabia, China, ये आपस में जब इनकी प्रेजेंस इस एरिया में बढ़ती है ना, तो उससे जो छोटी कंट्री है उनके सामने कई सारे कंसर्न हो जाते हैं कि आप किसको चूज़ करें, और इससे कहीं ना कहीं राइवलरी से ना डिसीजन मेकिंग बहुत मुश्किल हो जाती है। पॉलिटिकली, इकोनॉमिक और सिक्योरिटी इश्यूज जो है आपको देखने को मिलेंगे। अभी श्रीलंका के अंदर जो है चाइनीज एक रिसर्च वेजल आने वाला था जिसको मना कर दिया गया था, और जो श्रीलंका के प्रेसिडेंट है ये एकमात्र ऐसे प्रेसिडेंट है जो वहाँ पर मीटिंग के अंदर गए थे। इसके अलावा मालदीव्स के जो पहले फॉरेन मिनिस्टर, पहले वाइस प्रेसिडेंट गए थे, इस बार यहाँ के कोई भी व्यक्ति नहीं गया। 70% वर्ल्ड के कंटेनर ट्रेड करते हैं, 80% एनर्जी इस, इस रूट के थ्रू पास होती है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन आज के टाइम में बहुत सारी वारशिप, सबमरीन आपको देखने को इस एरिया में मिलती है। सॉवरेनिटी पर बात होनी चाहिए, इंश्योर करे कि इस रीजन में स्टेबिलिटी आए, एक तरीके से दिक्कत ना हो, ये सारी चीज़ों को लेकर जो है फिर से डिस्कशन, डिबेट कंटिन्यू आपको देखने को मिलेगा। लास्ट जो एक तरीके से न्यूज़ है वो है नेचुरल गैस परचेजिंग को लेकर एक बेसिक सी न्यूज़ दी गई है कि इंडिया जो है परचेज कर सकता है मार्केट में नेचुरल गैस। आ, ये बिलो मार्केट प्राइस से भी कर सकता है, क्योंकि हमारी, आ, हमारी एक तरीके से एक तो परचेजिंग पावर आप कह सकते हैं, और क्योंकि हम लोग ह्यूज बाइंग पावर है, यानी हम लोग बड़ी संख्या में ख़रीदते हैं नेचुरल गैस या पाइप गैस, तो भाई स्वाभाविक सी बात जब बड़ा ग्राहक आता है तो उसको थोड़ी सी रियायत दी जा सकती है। जैसे आप इंडिया में भी देखते हैं, मान लेते हैं सामान्यतः चीज़ मान करते हैं, कभी आपने सब्जी वाले से या फल वाले से जब आप सब्जी या फल का रेट पूछते हैं तो वो हमेशा पूछता कि कितने किलो लेने हैं। तो इससे आइडिया ये होता है कि एग्जैक्ट अगर आप क्वांटिटी ज़्यादा लेंगे तो कुछ ना कुछ रियायत ज़रूर आपको मिलेगी। तो उसी चीज़ में बताया कि हमारे पास ये अपॉर्चुनिटी है कि हम मार्केट प्राइस से कम प्राइस में भी खरीद सकते हैं नेचुरल गैस और आ, एक तरीके से natural gas below market price में खरीद सकते हैं। उसी के बारे में यहाँ पर एक बेसिक सी न्यूज़ है, ठीक है। आज के the Hindu news analysis में इतना ही। दो तीन जो सवाल पूछे गए हैं ज़रूर आप आंसर करें। आंसर करने में जो आप कोताही बरत रहे हैं इससे पर्सनली मुझे कोई नुकसान नहीं, बट मैं आपसे चाहूँगा कि आप ज़रूर उसमें एक्टिवली इंगेजमेंट करें और चाहे गलत ही आपको आंसर आता हो ज़रूर आप करें, करेक्शन जो है वो किया जाएगा, एक दूसरा साथी उसमें रिप्लाई के थ्रू जो है करेक्शन करेगा, राइट। फिलहाल the Hindu news analysis में इतना ही। थैंक यू ऑल, जय हिंद।